Hello everyone, welcome to all in next fame. आप सभी India में रहते हैं, भारत में रहते हैं, हिंदुस्तान में रहते हैं, बट कभी आपने सोचा है कि India का नाम भारत कैसे पड़ा, हिंदुस्तान कैसे पड़ा? तो आज मैं आप सभी को यह बताने वाला हूं कि India का नाम हिंदुस्तान कैसे पड़ा, भारत कैसे पड़ा, because आपके पास इतना टाइम रहता ही नहीं है कि इस टॉपिक पर भी विचार किया जाए कि India, हिंदुस्तान, भारत ये सब नाम कैसे पड़े। कुछ लोग तो ऐसे भी होते हैं कि उनको बता दो कि India और भारत का मैच है तो मान लेते हैं अरे आज India और भारत का मैच है। उनको पता ही नहीं होता यार कि ये दोनों एक ही चीज है। तो आज इन पॉइंट्स को ही क्लियर करते हैं। फर्स्ट पॉइंट है भारत। भारत नाम कैसे पड़ा? पौराणिक कथाओं के अनुसार ऋषि थे विश्वामित्र, जिनका नाम आपने रामायण में सुना होगा। तो ऋषि विश्वामित्र क्या बनना चाहते थे? ब्रह्म ऋषि। और ब्रह्म ऋषि बनने के लिए कठोर तपस्या करनी पड़ती है। तो ब्रह्म ऋषि बनने के लिए कठोर तपस्या के लिए वो निकल जाते हैं, कठोर तपस्या करते हैं। ये बात इंद्रदेव को रास नहीं आती और वो अप्सरा मेनका को भेजते हैं ऋषि विश्वामित्र की तपस्या को भंग करने के लिए। अब इस काम में मेनका सफल भी हो जाती है, ऋषि विश्वामित्र की तपस्या को वो भंग कर देती है। तब उसके बाद क्या हुआ कि ऋषि विश्वामित्र और मेनका की एक पुत्री होती है और उस पुत्री का नाम क्या था? शकुंतला। पुत्री का नाम क्या था? शकुंतला। अब शकुंतला पुत्री हुई, देन मेनका धरती पे, विश्वामित्र तो पहले से ही थे धरती पे। तो इंद्रदेव क्या कहते हैं मेनका को कि चलो अब तुम्हारा काम खत्म हो गया, जो काम था तपस्या भंग करने का वो भंग हो गया, अब तुम स्वर्गलोक वापस आ जाओ। तो मेनका कहां पहुंच जाती है? स्वर्गलोक पहुंच जाती है। अब ऋषि विश्वामित्र को भी समझ में आ जाता है कि ये तो गलत हो गया, उनको अपनी गलती का एहसास हुआ क्योंकि उनको जाना कहीं और था, बनना था ब्रह्म ऋषि और पहुंच गए कहां। तो वो भी क्या करते हैं, शकुंतला को छोड़ के वो भी चले जाते हैं अपनी तपस्या में। क्योंकि आप सभी को पता है और रियलिटीज यही है गाइज कि जीवन में कुछ चीजें ऐसी हैं गर्ल्स लाइक हिंड्रेंस, आपका ध्यान भटक जाता है और हम अपने जो पथ पे हम काम करना चाहते हैं, जहां जाना है यार, वहां पहुंच ही नहीं पाते। तो इन हिंड्रेंस से दूर रखना है खुद को, और वही काम ऋषि विश्वामित्र के साथ होता है। विश्वामित्र उस गलती का एहसास करते हैं और अगेन अपनी तपस्या को चले जाते हैं। फिर शकुंतला को कुछ ऋषि मिलकर पालते हैं और धीरे धीरे जब शकुंतला बड़ी हो जाती है, शकुंतला की शादी हो जाती है दुष्यंत से। अब दुष्यंत और शकुंतला से एक लड़का हुआ जिसका नाम क्या था? भरत। उसका नाम क्या था? भरत। और इसी भरत के नाम पर क्या रखा गया? भारत नाम रखा गया। और ये भरत चंद्रवंशी राजा था। आपने महाभारत में सुना होगा भरतवंशी। महाभारत में भरतवंशी नाम दिया गया। क्यों? क्योंकि महाभारत की जो संतानें हैं, कौरव, पांडव, शांतनु, ये सभी किसकी संतानें थी? भरत की संतानें थी। तो इसलिए भरतवंशी भी कहा गया और ये चंद्रवंशी थे। क्लियर है? भगवान राम क्या थे? सूर्यवंशी थे। सूर्यवंशी, रघुवंशी एक ही बात है। तो यहां पर क्या हुआ कि भरत के नाम पर पड़ा भारत। सेकंड पॉइंट आता है आपका अब कि हिंदुस्तान नाम कैसे पड़ा। सेकंड पॉइंट हिंदुस्तान। यदि मैं बात करूं हिंदुस्तान की, तो हिंदुस्तान नाम कैसे पड़ा? ईरान के लोग India में क्या करते थे? बिजनेस करते थे। अब ये किस टाइम बिजनेस करते थे? जब सिंधु घाटी सभ्यता थी। उस टाइम मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन भी थी, मेसोपोटामिया की सभ्यता भी थी। तो ईरान के जो लोग आए करते थे India में बिजनेस करने आते थे, तो उनको सिंधु बोलना नहीं आता था। सिंधु बोलना नहीं आता था। अब सिंधु नदी के किनारे ही बसा था क्या? सिंधु घाटी सभ्यता। क्लियर है? तो सिंधु बोलना नहीं आता था, तो इसी सिंधु से उन्होंने क्या बोलना शुरू कर दिया? हिंदू। सिंधु से क्या बोलना शुरू किया? हिंदू। और इसी हिंदू से क्या बनता है? हिंद बना। इसी हिंदू से हिंद बना और हिंद से क्या बनता है? हिंदुस्तान बना। हिंद से क्या बना? हिंदुस्तान बना। आज जो हम हिंदू धर्म की बात करते हैं तो हिंदू धर्म क्या है? सनातन धर्म है। हिंदू धर्म सनातन धर्म है। तो गाइस यहां पर सिर्फ हम भारत, India और हिंदुस्तान को डिस्कस कर रहे हैं। तो सिंधु से बना हिंदू, हिंदू से हिंद, हिंद से क्या बना? हिंदुस्तान बनता है। तो ये पॉइंट भी क्लियर हो गया। तो हिंदुस्तान नाम किसने दिया? ईरानियों ने नाम दिया, जो बिजनेस करने आए करते थे। Then उसके बाद नाम आता है थर्ड India.
India, जिसे वेरी पॉपुलर नेम है India. India और पाकिस्तान का मैच देखते हैं हम। हम कभी ये नहीं कहते भारत और पाकिस्तान का मैच, नहीं, India और पाकिस्तान का मैच है। वो बहुत ही पॉपुलर नेम India. India नाम कैसे पड़ा? अब India भी यहीं से है, सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता। अब सिंधु, इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? इंडस। अब इंडस देखो, रोमन सभ्यता, रोमन सभ्यता, ये कंटेम्प्रेरी सभ्यताएं भी थी सिंधु घाटी सभ्यता के, Indus valley civilisation के। और जब ब्रिटिश India में राज करने आए तो ये नाम काफी पॉपुलर हुआ India. अब क्यों हुआ? और ये जो India नाम था ये आया था इंडस से, और ब्रिटेन वाले जो ब्रिटिश थे उन्होंने किस नाम को पॉपुलर किया? India को। तो ये नाम किसको जाता है? जो रोमन के लोग थे, जो इंग्लिश लोग आए, ब्रिटेन वाले आए, उन सभी ने नाम क्या रख लिया? India. क्लियर है? तो रोमन साम्राज्य के टाइम पे इंडस से, इंडस से बना India, ध्यान रखना, इंडस से बना India, सिंधु से बना हिंदू, हिंदू से हिंद, हिंद से हिंदुस्तान बना, और इंडस से India बना। तो ये है India, हिंदुस्तान और भारत के नाम कैसे पड़े। तो गाइज ये टॉपिक आपका क्लियर हुआ। और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक्स आपके सामने होंगे नेक्स्ट वीडियो में, और वो सारे टॉपिक्स डीपली आपसे क्लियर करूंगा। सो गाइस मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। और जो हिंड्रेंस है लाइफ की, जो हिंड्रेंस होती है उससे खुद को दूर रखना है, क्योंकि रास्ते में एक पत्थर है और हमें वहीं से जाना है। तो दो तरीके के लोग होते हैं, एक तो उस पत्थर को, बड़ा सा पत्थर है जो हिलता नहीं जल्दी, उसको उठाने में दो घंटे चार घंटे खराब करता है, और वहीं दूसरा पर्सन क्या होगा, साइड से चला जाता है। तो हमें कौन सा पथ अपनाना है, कौन सा रास्ता अपनाना है, वो आपको सोचना होगा। हमेशा आप स्मार्ट वर्क और हार्ड वर्क पे बिलीव करो। ये नहीं कि यार पत्थर उसको हटाना क्यों है, साइड से भी तुम जा सकते हैं ना, हमारा काम है, तो वो काम देखना है। क्लियर है? तो guys best of luck, share and subscribe next fame. Thank you very much.